नमस्कार विद्यार्थियों, मैं Ashwini Kumar Mudgil आपका Aakar IAS के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे स्वागत करता हूं। आपको मेरा ढेर सारा प्यार और बहुत सारी दुआएं। उम्मीद करता हूं कि आप बहुत अच्छे होंगे, मेहनत कर रहे होंगे। और जो लास्ट दो वीडियो मैंने बनाए जो मुख्यतः दर्शन शास्त्र की मूलभूत मान्यताओं पर आधारित थे, आपने देखे होंगे, उसको बेहतर तरीके से समझा होगा। यद्यपि वह हमारे पाठ्यक्रम का हिस्सा नहीं है, किंतु मुझे ऐसा लगता है कि दार्शनिकों को पढ़ने से पहले दर्शन की बुनियादी अवधारणाओं की समझ होना बहुत आवश्यक है। तो हमने देखा था दर्शन का अर्थ होता है देखना, या पाश्चात्य दृष्टिकोण से देखें तो दर्शन का अर्थ होता है सत्य का अनुसंधान करना। यदि भी दोनों धाराओं में, चाहे भारतीय हो या पाश्चात्य हो, एक ही उद्देश्य है सत्य का अनुसंधान करना, है ना। सत्य के अनुसंधान में हम जो है बौद्धिक करेंगे, तार्किक करेंगे, उसको जो है निष्पक्ष हम चिंतन करेंगे और इस जीवन और जगत के मूल में कोई भी सत्य है, परम तत्व है, उसकी खोज करेंगे। यही हमने समझा था। इसके अलावा हमने देखा था कि दर्शन शास्त्र की बहुत सारी शाखाएं, किंतु हमें जो पाठ्यक्रम के दृष्टिकोण से हमने चार शाखाओं पर विचार किया था, जिसमें तत्वमीमांसा है, ज्ञान मीमांसा है, नीति मीमांसा है और सामाजिक राजनीतिक दर्शन है। हमने देखा था कि तत्वमीमांसा में हम ईश्वर का, आत्मा का और जगत का अध्ययन करते हैं। ज्ञान मीमांसा में हम ज्ञान के साधनों का और ज्ञान के स्वरूप का विवेचन करते हैं। नीति मीमांसा में हम मानव के आचरणों का अध्ययन करते हैं और सामाजिक राजनीतिक दर्शन में हम समाज और राज्य से जुड़ी हुई संबंधी मूल्य विचारधाराओं का अध्ययन कर यह स्थापित करते हैं कि आदर्श समाज और राज्य कैसा होना चाहिए जिससे मानव का अधिकतम कल्याण हो सके। ठीक, मैंने आपसे लास्ट लेक्चर में यह भी चर्चा की थी कि जब भी हमें किसी दार्शनिक को लिखना होगा तो हमें इन्हीं चार आधारों पर लिखना है। आधार और भी हो सकते हैं, पाँच छः अपने मन से पॉइंट बना सकते हो, किंतु मुख्यतः मौलिक तौर पर इन बातों को जरूर लिखना है। मैंने एग्जाम्पल से समझाया था, जैसे कबीर है या प्लेटो है, तो प्लेटो की तत्वमीमांसा, प्लेटो की ज्ञान मीमांसा, प्लेटो की नीति मीमांसा और प्लेटो का सामाजिक राजनीतिक दर्शन या प्लेटो का शैक्षिक दर्शन। इस तरह से हम प्लेटो को पूरा पढ़ भी सकते हैं, समझ सकते हैं और लिख सकते हैं। मैं फिर दोहरा दूं विद्यार्थियों कि नए पैटर्न में अब हर एक यूनिट से एक लॉन्ग क्वेश्चन भी होगा। पहले केवल शॉर्ट क्वेश्चन होते थे, अब लॉन्ग क्वेश्चन भी होगा और लॉन्ग क्वेश्चन 20 मार्क्स का होगा। इसलिए अब हमें प्रत्येक थिंकर को बहुत डिटेल में ही पढ़ना होगा, क्योंकि इससे लॉन्ग क्वेश्चन बनने की संभावना हो सकती है। ठीक है, तो चलिए आज से हम अपना पाठ्यक्रम प्रारंभ कर रहे हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप बहुत फोकस्ड रहेंगे और प्रत्येक चिंतक को, दार्शनिक को बहुत बेहतर ढंग से समझेंगे और उसकी लिखने की प्रैक्टिस करेंगे। आपसे मैं फिर दोहरा दूं कि मैंने डे फर्स्ट को आपसे एक संकल्प लिया था कि इस पेपर को आप बहुत अच्छे से तैयार करेंगे। वो संकल्प हमेशा याद रखिएगा। ठीक, आज हम प्रारंभ करने जा रहे हैं अपने पाठ्यक्रम में, सिलेबस में जो है सबसे जो पहला दार्शनिक है वो है सुकरात। यानी कि हम जो है पाश्चात्य दर्शन को पहले प्रारंभ करेंगे। पाश्चात्य दर्शन में भी तीन चिंतक हैं, सुकरात, प्लेटो, अरस्तु। इनको यूनानी दार्शनिक भी कहा जाता है या यूनानी दर्शन भी हम कह सकते हैं।
तो सबसे पहले हम सुकरात को पढ़ना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सुकरात का जैसे ही नाम लिया तो मुझे एक कहानी याद आ रही है जो मैंने कहीं पढ़ी थी या सुनी थी, मुझे याद नहीं आ रहा है। तो उस कहानी का जो शीर्षक है, टाइटल है, वो है सफलता का रहस्य, और वो सुकरात पर ही बेस्ड है। मुझे याद आ गई, सोचा आप लोगों से शेयर कर लूँ, या आपने यूट्यूब पे या किसी मोटिवेशनल थिंकर के माध्यम से हो सकता है सुन रखी होगी। सुकरात जो थे वो ज्ञान के प्रेमी थे और घूम घूम कर यहाँ वहाँ जो है ज्ञान देते थे। काफ़ी सारे उस तत्कालीन समय में जो सोफिस्ट थे और जो भी उनके युवा थे उनको ज्ञान देना उनको अच्छा लगता था। उनकी शैली जो थी वो प्रश्नोत्तर वाली थी। हम आज पढ़ेंगे कि उनकी जो है दार्शनिक पद्धति क्या थी। तो सुकरात उस समय जो है काफ़ी युवाओं में प्रसिद्ध हो चुके थे एथेंस में। तो एक उनका शिष्य जो है उनसे एक बार प्रश्न पूछता है कि सफलता का रहस्य क्या है, कोई व्यक्ति कैसे सफल हो सकता है। तो सुकरात ने कहा कि ठीक है, इसका रहस्य मैं बताऊंगा, किंतु कल आप मेरे से क्या करना, कल आप मुझे नदी में आके मिलना, ठीक है। जब हम नदी में चलेंगे तो वहाँ पर पहले हम कुछ चर्चा करेंगे, उसके बाद मैं बताऊंगा कि सफलता का रहस्य क्या है। शिष्य जो है सुकरात के दिए गए आदेश के अनुरूप वह नदी पर पहुंच गया। सुकरात भी खड़े थे। अब सुकरात ने कहा कि तुम इसमें एक डुबकी लगाओ, ठीक है। जैसे ही शिष्य ने नदी में डुबकी लगाई, सुकरात ने उसकी गर्दन पकड़कर उसको डुबोए रखा, है ना। शिष्य जो है छटपटाने लगा, अजीब सा बिहेव किया सुकरात ने, समझ नहीं आया, किंतु वो छटपटाने लगा। उसे लगा कि अब उसके गुरु छोड़ देंगे, किंतु सुकरात ने नहीं छोड़ा। धीरे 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 उसका ऑक्सीजन लेवल क्या होने लगा, कम होने लगा। शिष्य और फड़फड़ाने लग गया, बहुत गंभीर अवस्था में आ गया। तब भी सुकरात ने उसको नहीं निकाला, एकदम उसको दबाए रखा पानी में, नदी में। किंतु अचानक शिष्य की जब सारी क्षमताएं समाप्त हो गई, उसका एकदम ऑक्सीजन लेवल एकदम कम होने पे आ गया, तब शिष्य ने छटपटाकर जोर से ताकत लगाई और ऊपर निकल कर आ गया। अब शिष्य का चेहरा जो है वो लाल हो चुका था और बहुत क्रोध में था। और फिर उसने सुकरात से कहा कि मैं आपसे सफलता का रहस्य पूछने आया था और आप तो मुझे मृत्यु लोक दिखा रहे थे, आप तो मुझे मृत्यु, आज मृत्यु हो जाती मेरी डूब कर, आप मुझे डुबाना चाहते थे। तो सुकरात ने कहा तुम्हें अभी भी सफलता का रहस्य समझ नहीं आया है? तो शिष्य निरुत्तर हुआ और कहा कि नहीं, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, आप क्या कर रहे हो। तब सुकरात ने कहा कि जिस क्षण तुम नदी में थे उस क्षण तुम्हें सबसे ज्यादा किस चीज की जरूरत थी? शिष्य ने कहा मुझे हवा की थी। क्या उस क्षण तुमने ये सोचा कि मेरे माता कौन है, मेरे पिता कौन है, मेरी पत्नी कौन है, प्रेमिका कौन है, या मेरे दोस्त कौन है, मुझे कितने संसाधन चाहिए, जीवन कैसे जीना चाहिए, कोई भी बात तुम्हारे दिमाग में ख्याल में आई? उसने कहा नहीं है। तुम्हारे दिमाग में क्या ख्याल था? कहा मेरे दिमाग में केवल एक ही ख्याल था, किसी तरह से मुझे हवा चाहिए। तो सुकरात ने कहा कि जब जीवन में जिस जिस हवा प्राप्ति के प्रति तुम्हारे में जो जुनून था, जो ताकत थी, जो तुमने फोर्स लगाकर धक्का देकर मुझे बाहर निकला, किस लिए? जीवन प्राप्त करने के लिए। ठीक इसी तरह जब किसी लक्ष्य को तुम इस जुनून से उसके पीछे करोगे, उस जुनून से प्राप्त करोगे तो जरूर तुम्हें सफलता प्राप्त होगी। तो विद्यार्थियों, हमारे जीवन में भी जब हम, हम कहते हैं ना कि फोकस्ड हो, फोकस्ड हो, फोकस होने का मतलब है कि उस लक्ष्य को अपने आप से, मतलब अपने आप के प्रति आत्मसात करना होगा। मतलब आप आंख बंद करो तो आपको अपना लक्ष्य दिखना चाहिए, आप आंख खोलो तो आपको अपना लक्ष्य महसूस होना चाहिए, आप पढ़ाई करो तो आपके दिमाग में वही होना चाहिए। होता क्या है, हम पढ़ रहे हैं, सोच रहे हैं किसी और दुनिया के बारे में, हम फिजिकली प्रेजेंट हैं हम मेंटली एब्सेंट हैं, कहीं पता नहीं कहाँ वाटिकाओं में विचरण करते रहते हैं, कल्पना लोक में डूबे रहते हैं, दोस्तों की याद आ रही है, इसकी याद आ रही है, उसकी याद आ रही है, माता पिता के बारे में सोच रहे हैं, अरे माता पिता वृद्ध हो गए, मैं बोझ बनता जा रहा हूँ, मैं क्या करूँगा जीवन, अनावश्यक फालतू की बातें सोचते रहते हैं। तो हमारे अंदर जैसे उस विद्यार्थी को जब नदी में डूब रहा था उसको हवा की बहुत सख्त आवश्यकता थी और उसने उसे प्राप्त कर लिया पूरी ताकत लगाकर। इसी तरह जब हम अपने लक्ष्य के प्रति इसी पूरी ताकत लगाएंगे, जुनून से लगाएंगे और दिमाग को पूरी तरह खाली करके केवल लक्ष्य पर फोकस करेंगे तो हमें भी सफलता प्राप्त होगी। ठीक है, किंतु आम जनजीवन में, आम जीवन में हम लोग सोचते कुछ हैं, करते कुछ हैं, होता कुछ है, है ना, मिलता कुछ और है, एकदम अव्यवस्थित जीवन है। हम कहीं भी किसी भी स्थिति में, स्थिति में फोकस नहीं है, केंद्रित नहीं है। तो ये सुकरात थे जिन्होंने सफलता का रहस्य बनाया, मतलब बताया हम सबको, आपको, मुझे, विद्यार्थियों। तो इसको अपने जीवन में लागू कीजिए। तो चलिए इसी कहानी के साथ हम सुकरात को प्रारंभ करते हैं। हमें सिलेबस के दृष्टिकोण से सुकरात के संबंध में क्या क्या पढ़ना, पहले हम ये समझ लेते हैं। देखिए, सबसे पहले हम सुकरात के जीवन परिचय को समझ लेते हैं। हो सकता है मान लो कभी दो नंबर है कोई प्रश्न पूछ ले उसके जन्म से, मृत्यु से, ठीक है। फिर हमें समझना होगा कि आखिर जब सुकरात ने अपना दर्शन प्रारंभ किया या सुकरात जब ज्ञान दे रहे थे तो उनकी मुख्य समस्या क्या थी, है ना, और उस समस्या का समाधान सुकरात ने कैसे किया। तो उन्होंने इस समस्या के समाधान के लिए क्या दिया, एक दार्शनिक पद्धति दी, उसको भी हम पढ़ेंगे। दार्शनिक पद्धति के माध्यम से उन्होंने कुछ पद्धतियों का विकास किया जिसके माध्यम से हम सत्य पर पहुंच सके। फिर उसके बाद हम सुकरात की ज्ञान मीमांसा को पढ़ेंगे, सुकरात के फिर नैतिक दर्शन को भी पढ़ेंगे और महत्व पढ़ेंगे। देखिए, सुकरात के दर्शन में जो है ज्ञान मीमांसा और नैतिक मीमांसा, नीति मीमांसा, नैतिक दर्शन का ज्यादा महत्व है, तत्वमीमांसा का उतना महत्व नहीं। आगे चलकर सुकरात के शिष्य ने जो सुकरात, आगे चलकर सुकरात के जो शिष्य प्लेटो ने सुकरात की ज्ञान मीमांसा को तत्वमीमांसा में बदल दिया, तो वो भी हम आगे पढ़ेंगे, समझेंगे। अभी हमें करना है। और इसके अलावा एक छोटा सा हमें सुकरात का महत्व हम देख लेंगे कि सुकरात का यूनान दर्शन में या पाश्चात्य जगत में क्या महत्व है, दर्शन को उन्होंने किस तरह से दिशा दी। तो ये बातों को हम अच्छे से याद कर लें। मुझे ऐसा लगता है कि सुकरात की दार्शनिक पद्धति से प्रश्न पूछा जा सकता है और सुकरात के नैतिक दर्शन से भी प्रश्न पूछा जा सकता है, क्योंकि ज्ञान मीमांसा में जो है सुकरात और हम कह सकते हैं प्लेटो की ज्ञान मीमांसा में बहुत अंतर नहीं है, लगभग लगभग समान है। ठीक है, तो ज्ञान मीमांसा से पूछ सकते हैं, किंतु मुझे ऐसा लगता है कि नैतिक दर्शन और दार्शनिक पद्धति ये दोनों बातें बहुत महत्वपूर्ण है। ठीक है, ज्ञान मीमांसा भी महत्वपूर्ण है, किंतु ये दो ज्यादा महत्वपूर्ण है, इसलिए उनको अच्छे से आप याद कीजिएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं हम लोग सुकरात को समझते हैं। तो सुकरात का जन्म जो है चार सौ उनसत्तर ईसा पूर्व एथेंस में एक सीमा प्रांत में एक गांव में हुआ था। ठीक है, आप इसको याद रख लेंगे, 469, ठीक है, एथेंस में हुआ था, एक कोई गांव में हुआ था, कोई इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, वैसे ये भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके पिता का नाम क्या था? सोफ्रोनिस्कस था। माता का नाम क्या था? फिनरीट थी। तो उनके जो पिता थे वो एक बहुत ही कुशल शिल्पकार थे और माता फिनरीट जो थी एक दाई थी। दाई का मतलब जो बच्चा को प्रसव करवाने में बहुत मदद करती है। ठीक है, और आर्थिक स्थिति इतनी अच्छी नहीं थी, तो सुकरात ने यद्यपि अपनी प्रारंभिक शिक्षा की, प्रारंभिक शिक्षा, शिक्षा में उन्होंने जो है मातृभाषा का ज्ञान लिया, यूनानी कविताओं का ज्ञान लिया, गणित का, और भी कुछ-कुछ हम कह सकते हैं खगोल विज्ञान संबंधी कुछ सामान्य ज्ञान को उन्होंने अर्जन किया, और वह अपने पिता के जो मूल व्यव-, पैतृक व्यवसाय जो शिल्पकार और मूर्तिकार के व्यवसाय में जुट गए। किंतु सुकरात का इस व्यवसाय में मन नहीं लगा, जल्दी उन्होंने इस व्यवसाय को छोड़ दिया, क्योंकि सुकरात के अंदर कहीं ना कहीं जो है बौद्धिकता थी, वो ज्ञान के प्रेमी थे, वो सत्य का अनुसंधान करना चाहते थे, वो अपने आसपास की अव्यवस्थाओं से जो है व्याकुल थे और अपनी जिज्ञासाओं को शांत कर ज्ञान की खोज करना चाहते थे। इसलिए सुकरात ने क्या किया, एक स्कूल प्रारंभ करना शुरू कर दिया। अब उस स्कूल में वो युवाओं को ज्ञान देते थे। अच्छा, सुकरात जो है ज्ञान के प्रेमी थे। असल तत्कालीन समय में जो भी दार्शनिक थे उस समय सोफिस्ट दार्शनिक महत्वपूर्ण थे। सोफिस्ट वो होते थे एक प्रकार से सूफी संतों की तरह जो घूम घूम कर अपना ज्ञान और दर्शन देते थे। और सोफिस्ट चूंकि अनुभववादी दार्शनिक थे, ध्यान रखना मैंने कल पढ़ा चुका हूँ अनुभववाद और बुद्धिवाद में क्या अंतर है। तो सोफिस्ट क्या थे, अनुभववादी दार्शनिक थे, तो वह अपना घूम घूम कर ज्ञान देते थे देते थे। सुकरात उनके संपर्क में भी थे, किंतु सुकरात उन सोफिस्टों से संतुष्ट नहीं थे, अतः उन्होंने अपने एक नए दार्शनिक शैली का विकास किया जिसको हम द्वंद्वात्मक या प्रश्नोत्तर शैली भी कहते हैं। और इस प्रश्नोत्तर शैली के माध्यम से वह युवाओं को क्या करते थे, ज्ञान देते थे। मतलब वो भाषण नहीं देते थे, वो युवाओं से प्रश्न करते थे और उनसे उत्तर प्राप्त करते थे, फिर उस उत्तर का आलोचना करते थे, फिर प्रश्न करते थे। इस तरह वह सत्य का अनुसंधान करते थे। उनकी यह शैली युवाओं में काफी लोकप्रिय हो रही थी और सुकरात एथेंस में काफी लोकप्रिय हो गए थे। ठीक है, अब आगे चलकर उस समय एथेंस की स्थिति जो है, राजनीतिक स्थिति ठीक नहीं थी, काफी राजनीतिक उथल-पुथल हो रही थी। एथेंस उस समय कुछ युद्ध भी हार चुका था, अतः एथेंस में के वहां के देश के लोगों में राष्ट्रवाद उस समय बहुत हावी था।
तो कई बार सुकरात जो है राष्ट्रवाद की, लोगों के राष्ट्रभक्ति को जानने के लिए उनसे कई बार प्रश्न किया करते थे। उनके प्रश्नों से कई बार कुछ लोग नाराज हो जाते थे। उन्होंने खुलकर अपने राज्य की शासन प्रणाली की, अपने उस समय धर्म की, नीति की और तत्कालीन आडंबर क्या की आलोचना करी। इस तरह से वह लोकप्रिय होते चले गए। किंतु इस उथल-पुथल, मतलब राजनीतिक उथल-पुथल में कहीं जो राजतंत्र उस समय जो राज्य जो था, राज्य की शासन प्रणाली थी, उन लोगों को सुकरात पर शक होने लगा। शक का माहौल था, युद्ध हो रहे थे, उन्हें लगा सुकरात कहीं जासूस तो नहीं है, एजेंट तो नहीं है। और राज्य को यह भी लगने लगा कि यह लोगों में वैचारिक क्रांति कर रहा है, लोग गुमराह कर रहा है, अतः कुछ लोग उनसे जलने लगे। और खासकर जो शासन राज्य के, हम कह सकते हैं शासन या राज्य के जो लोग थे, उन पर जो अधिकारी थे, जो उस समय राज्य को संभाल नहीं पा रहे थे, उनको सुकरात से डर लगने लगा। अतः उन्होंने सुकरात को क्या कर लिया, गिरफ्तार कर लिया। सत्तर वर्ष की आयु में उन्हें गिरफ्तार किया और उन पर तीन महाभियोग लगाए कि उन्होंने जो है राष्ट्रीय देवताओं का पहला अभियोग था कि राष्ट्रीय देवताओं का अपमान किया है। दूसरा अभियोग यह कहा लगाया कि राष्ट्रीय देवताओं के स्थान पर वह अपने काल्पनिक देवताओं की स्थापना कर रहा है। और तीसरा जो अभियोग था, जो आरोप था, वह था कि वह यूनान के या एथेंस के युवाओं को क्या कर रहा है, गुमराह कर रहा है। ज्यूरी बैठी और ज्यूरी ने जो है सुकरात को जो है दोषी पाया और उसे मृत्युदंड की सजा दी। किंतु उसे मृत्युदंड खुले में या सूली के रूप में नहीं दिया जा सकता था, क्योंकि जनमानस में सुकरात का अपना एक महत्व था। अतः जनमानस के विरोध को देखते हुए यह ज्यूरी ने निर्णय सुनाया कि उनको एक जहर का प्याला दे दिया जाए। ठीक है, अब इस दंड से जो है आ, काफ़ी लोगों को असंतोष भी हुआ, नाराजगी हुई। किसी तरह से सुकरात के कुछ दोस्तों ने मिलकर आ, जो है सुकरात से बात की कि वह आ, उस वह मतलब सुकरात को वो एथेंस से भगा सकते हैं। उन्होंने जो फांसी देने वाले लोग हैं उनके साथ में जो है साठगांठ कर ली है। अतः सुकरात के पास यह मौका है कि वो एथेंस छोड़कर के बाहर चला जाए और मृत्युदंड से बच जाए। किंतु सुकरात ने कहा कि वह मृत्यु से डरते नहीं हैं, उन्हें मृत्यु से कोई डर नहीं है और वो भाग कर नहीं जा सकते हैं। सुकरात ने कहा कि वह मृत्युदंड से तो बच सकते हैं, किंतु भगड़ होने का आरोप उन पर सदैव जिंदगी भर रहेगा और वह एथेंस में एक वफादार नागरिक की छवि बनाना चाहते थे। वह साबित करना चाहते थे कि वह एथेंस के एक वफादार नागरिक हैं, राष्ट्रभक्त हैं। और इस तरह से जो है सुकरात ने जहर का प्याला पिया और मृत्यु को प्राप्त हो गए। उनने मृत्यु यानी जहर का प्याला पीने से पहले अंतिम शब्द यही थे कि जो है अब हमारा समय आ गया है, आप अपने रास्ते चलिए, मैं अपने रास्ते को चल रहा हूँ, अब ईश्वर देखेगा कि किसका रास्ता सही है। तो इस तरह जो है सुकरात की एक जीवनी थी और उनकी मृत्यु जो है तीन सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में हो जाती है। ठीक है, अब सुकरात ने अपने इस जीवन काल में, सत्तर वर्ष के जीवन काल में जो है काफ़ी सारे विचारों का प्रतिपादन किया। यद्यपि उनके उस समय उन्होंने कोई किताब नहीं लिखी, उनके मतलब कोई भी प्रमाणिक तौर पर उनके द्वारा लिखा गया कोई भी ग्रंथ नहीं मिलता है, किंतु आगे चलकर उनके शिष्य प्लेटो ने काफी सारे ग्रंथों की रचना की जिनके माध्यम से हमें सुकरात के विचारों की जानकारी मिलती है। ठीक है, तो चलिए तो सुकरात को हम पढ़ना प्रारंभ करते हैं। तो ये सुकरात की कुछ जीवनी थी जिसको हमने समझा। सबसे पहला पॉइंट जो है, सुकरात की समस्या क्या थी, ठीक है ना, सुकरात क्या चाहते थे, उनको क्या प्रॉब्लम फेस करना पड़ रही थी। तो देखिए, सुकरात के समय जो थे, सुकरात के जब समय था, तत्कालीन समय में सोफिस्टों का बहुत बोलबाला था। ठीक है, अब प्रश्न उत्पन्न होता सोफिस्ट कौन है? तो देखिए, सोफिस्ट बेसिकली कोई एक दार्शनिक नहीं है, ऐसे कई सारे घुमंतु दार्शनिकों का समूह है, उनको कॉमनली सोफिस्ट कह दिया जाता था। अब देखो, सोफिस्ट की अपनी एक अलग कहानी है, है ना, उनका एक अलग दर्शन है, उनकी एक अलग इतिहास है। तो मुझे नहीं लगता है कि हम उतना डिटेल जाएं, क्योंकि इतना समय भी नहीं है हमारे पास में और कोई मतलब भी नहीं है। आप इतना जान लीजिए कि यूनान में उस समय, तत्कालीन समय में कुछ दार्शनिकों का समूह था जो घूम घूम कर जो है क्या देता था, अपना दर्शन और ज्ञान देता था। और उनके दर्शन का जो आधार था वो क्या था, अनुभववाद था। ध्यान देंगे यहाँ पर, सोफिस्टों का आधार क्या था, अनुभववाद था। अब आप मुझे बताएंगे कि हमने कल ही पढ़ा था कि अनुभववाद क्या होता है। तो अनुभववाद वह होता है जो ज्ञान का एकमात्र साधन किसको, अनुभव को स्वीकार करता है। यानी कि ज्ञान हमें किससे प्राप्त होता है, अनुभव से प्राप्त होता है। और जब ज्ञान अनुभव से प्राप्त होगा तो कैसा होगा ज्ञान, परिवर्तनशील हो जाएगा, वो अस्थायी होगा, वह संदिग्ध भी हो सकता है, वो भ्रम भी उत्पन्न कर सकता है। तो ये जो सोफिस्ट जो थे उन्होंने अनुभववाद को प्रचार किया और इंद्रिय सुख को महत्व दिया। अनुभव का मतलब जो हम इंद्रियों से ज्ञान प्राप्त करते हैं, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने इंद्रियों को महत्व दिया और इंद्रिय में खासकर जो है इंद्रिय सुख को महत्व दिया। उन्होंने कहा कि जो इंद्रियों को जो अच्छा लगे वही सत्य है। तो यहां पर सोफिस्टों ने एक बात कही और ये कहा कि मनुष्य ही प्रत्येक वस्तु का मापदंड है। ये समझ लो कि सोफिस्टों की फिलॉसफी का मूल है बिल्कुल, कि प्रत्येक वस्तु का मापदंड कौन है, मनुष्य है। तो यहाँ दो बातें हैं, एक मतलब दो बातें क्या होंगी, एक उन्होंने किसको महत्व दिया है, केवल मनुष्य को महत्व दिया, मनुष्य को प्रधानता दी है। और दूसरा क्या कहा कि मनुष्य ही प्रत्येक वस्तु का मापदंड है, मतलब वस्तु का अपना कोई अस्तित्व नहीं है, वस्तु के बारे में मानव अनुभव से जो तय करेगा वही सत्य होगा। बात समझ में आई आपको अच्छे से? मतलब कोई भी वस्तु का अनुभव मानव किस तरीके से करता है वही उसका ज्ञान होगा, वही उसका दर्शन होगा। अब प्रत्येक मानव की इंद्रियां कैसी होगी, अलग-अलग होगी। तो एक ही वस्तु के संदर्भ में मान लो ये पेन है, ये वस्तु है, तो इसी वस्तु के बारे में दस लोगों के अनुभव कैसे होंगे, अलग-अलग होंगे। अतः इस वस्तु का जो ज्ञान होगा वो दस व्यक्तियों के लिए अलग होगा। अतः ज्ञान कैसा हो जाएगा, आत्मनिष्ठ हो जाएगा। आत्मनिष्ठ मतलब व्यक्ति सापेक्ष है, व्यक्ति पर निर्भर है। और ऐसा ज्ञान क्या होगा, परिवर्तनशील होगा, यह संदिग्ध होगा, यह जो है अस्थायी होगा।
ये जो कह सकते हैं हम, जो एक प्रकार से ये ज्ञान जो होगा वह बदलता रहेगा, देश काल परिस्थिति में बदल जाएगा। तो यहाँ पर सोफिस्टों के द्वारा जब इस तरह का दर्शन दिया गया और ऐसे दर्शन को जब ज्ञान और नीति के क्षेत्र में लाया गया, मतलब अगर एक चोर, अगर प्रत्येक वस्तु का मापदंड मनुष्य ही है तो एक चोर अपनी चोरी को भी जस्टिफाई कर देगा, क्योंकि उसको चोरी करने से क्या मिलता है? सुख मिलता है, आनंद मिलता है। अतः चोर अपने आप को जस्टिफाई कर देगा। कहने का तात्पर्य है कि यदि हर एक व्यक्ति अपने हिसाब से सत्य की खोज करेगा, सोफिस्ट क्या कहते हैं, सत्य जो है कैसा है, सापेक्षिक है। सत्य कैसा है, सत्य जो है आत्मनिष्ठ है, और आत्मनिष्ठ होने के कारण प्रत्येक व्यक्ति का सत्य कैसा होगा, अलग-अलग होगा। अतः समाज में कोई भी मौलिक या कह सकते हैं स्थायी मापदंड का विकास नहीं हो पाएगा, और जब स्थायित्व नहीं आएगा तो क्या फैल जाएगी, अराजकता फैल जाएगी। तो तत्कालीन समय में यानी यूनान में ज्ञान के क्षेत्र में, ध्यान देंगे यहां पर, किसके क्षेत्र में, ज्ञान के क्षेत्र में और जो है नैतिकता के क्षेत्र में, ठीक है, ज्ञान के क्षेत्र में और जो है नैतिकता के क्षेत्र में क्या फैल गया था, अराजकता फैल गई थी। यानी कि यहां पर जिस व्यक्ति को जो सही लगता है वो करेगा। नैतिकता कैसी हो गई, व्यक्ति सापेक्ष हो गई है। और अब जब व्यक्ति सापेक्ष होगी तो हर व्यक्ति अपने कृत्य को सही ठहराएगा। तो ये एक प्रकार से ज्ञान और नैतिकता के क्षेत्र में अराजकता हो गई थी, अराजकता व्याप्त हो गई थी। सुकरात की यही केंद्रीय समस्या थी। सुकरात क्या चाहता था? सुकरात चाहता था कि हमारे जो नैतिक और ज्ञान के जो मानक हैं, ये जो मापदंड है, वो कैसे होने चाहिए? वो वस्तुनिष्ठ होने चाहिए। शब्द पर ध्यान देंगे, कैसे होने चाहिए? वस्तुनिष्ठ होने चाहिए। वस्तुनिष्ठ का मतलब क्या होगा यहाँ पर? वस्तुनिष्ठ मतलब जैसे गणित है, गणित का ज्ञान कैसा है? दो प्लस दो कितना होता है? चार होता है। तो दो प्लस दो कैसा है? चार। वस्तुनिष्ठ ज्ञान है, स्थायी है, है ना, अपरिवर्तनशील है, असंदिग्ध है, नित्य है, शाश्वत है, सार्वभौम है। तो ऐसा ही सुकरात चाहता था कि हमारे नैतिकता के क्षेत्र में और ज्ञान के क्षेत्र में ऐसे मूल्य और मानकों का स्थापना हो जो वस्तुनिष्ठ हो, सार्वभौम हो, सर्वमान्य हो। वो व्यक्तिनिष्ठ नहीं होना चाहिए, वो सापेक्षिक नहीं होना चाहिए। क्लियर है? वह यूनान में फैले हुए नैतिक अराजकता को समाप्त करना चाहता था। वो सोफिस्टों के इस बात से काफी दुखी था, या कह सकते हैं काफी आ, मतलब उनका सोफिस्टों के दिए गए दर्शन का खंडन कर अपने ज्ञान की स्थापना, अपनी नैतिकता की स्थापना करना चाहता था, और वह यूनिवर्सल अर्थात वस्तुनिष्ठता लाना चाहता था। जब हमारे मूल्यों में, मानकों में, ज्ञान में वस्तुनिष्ठता आएगी तभी हम सही और गलत का भी निर्णय कर पाएंगे। क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं है? तो आप समझ गए सुकरात की प्रारंभिक समस्या क्या थी, वो सोफिस्टों के द्वारा उत्पन्न की गई थी। सोफिस्ट क्या कहते थे कि प्रत्येक वस्तु का मापदंड कौन है? मनुष्य है। यानी मनुष्य की महत्ता ज्यादा है, मनुष्य के इंद्रियों की महत्ता ज्यादा है, और इंद्रियों से जो ज्ञान प्राप्त करता है वही सत्य होता है, और सबकी इंद्रियां अलग-अलग होती, अतः सबका सत्य अलग-अलग होगा। ऐसी स्थिति में सत्य सापेक्षिक और आत्मनिष्ठ हो जाएगा। किंतु सुकरात का यह मानना है कि यदि ज्ञान जो है वह सापेक्षिक होगा, आत्मनिष्ठ होगा, तो हम सही गलत का निर्धारण कभी भी नहीं कर सकते हैं और एक आदर्श समाज, आदर्श नैतिक संहिता, आदर्श ज्ञान की स्थापना नहीं कर सकते हैं। तो सुकरात ने क्या किया, सोफिस्टों के, अब सुकरात के सामने ये चुनौती थी कि एक तो सोफिस्टों का खंडन करना है, अब खंडन करके अपनी बात को स्थापित करना है। तो यहाँ पे मतलब वो ये कहते हैं कि दर्शन का जो उद्देश्य है वो किस, क्या है, सत्य को प्राप्त करना है। किसको प्राप्त करना है? सत्य को। दर्शन का ये परम उद्देश्य, किंतु यह सत्य एक होना चाहिए, वस्तुनिष्ठ होना चाहिए, सार्वभौम होना चाहिए। अतः इस सत्य को प्राप्त करने के लिए हमें एक ऐसी दार्शनिक पद्धति का विवेचन करना चाहिए जो इस सत्य को पहुंच सके। तो जब सत्य तक पहुंचने के लिए उन्होंने एक पद्धति का विकास किया जिसको सुकरातीय पद्धति कहा गया, सोक्रेटिक जो है हम पद्धति कह सकते हैं। तो उसका ही हम अध्ययन करेंगे और उसका लक्ष्य क्या है? सत्य की प्राप्ति, ज्ञान की प्राप्ति। क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं। तो सुकरात की समस्या थी सोफिस्टों के द्वारा। सोफिस्टों ने कहा कि ज्ञान आत्मनिष्ठ होता है, परिवर्तनशील होता है, सापेक्षिक होता है, प्रत्येक वस्तु का मनुष्य ही मापदंड होता है। सुकरात को यह बात पसंद नहीं आई। वह चाहता था कि ज्ञान और नैतिकता वस्तुनिष्ठ होनी चाहिए, निरपेक्ष होनी चाहिए, सार्वभौम होनी चाहिए, सर्वमान्य होनी चाहिए। इसलिए सुकरात ने एक दार्शनिक पद्धति का क्या किया, विवेचन किया। ठीक है, अब हम आते हैं दार्शनिक पद्धति पर। अब देखिए दार्शनिक पद्धति सुकरात, इसको सुकरातीय भी पद्धति कह सकते हैं, ध्यान देंगे, इसको सुकरातीय पद्धति भी कह सकते हैं, इसको द्वंद्वात्मक पद्धति भी कह सकते हैं, इसको कई बार इसके लिए शब्द प्रश्नोत्तर पद्धति भी कह सकते हैं। ठीक है, प्रश्नोत्तर पद्धति भी इसको कह सकते हैं। क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है। इसको प्रश्नोत्तर पद्धति भी कहते हैं क्योंकि प्रश्नोत्तर के माध्यम से वो सत्य पर पहुंचना चाहता था। अब देखिए मैं फिर दोहरा रहा हूं कि सबसे पहला मेरा प्रश्न ये है कि दार्शनिक पद्धति किसे कहेंगे। देखिए पद्धति का मतलब होता है कि हम जो एक तरीका, पद्धति का मतलब एक तरीका, तो प्रत्येक दार्शनिक या दर्शन का उद्देश्य क्या होता है, सत्य का अनुसंधान करना होता है। और इस सत्य के अनुसंधान करने के लिए जो दार्शनिक जिस भी प्रणाली का या पद्धति का प्रयोग करता है उसे दार्शनिक पद्धति कहा जाता है। ठीक है, तो सुकरात ने भी इस सत्य के, इस ज्ञान के अनुसंधान के लिए जिस पद्धति का यूज किया या प्रयोग किया वह सुकरातीय पद्धति कहलाई। इस सुकरातीय पद्धति को कुछ दार्शनिक द्वंद्वात्मक पद्धति भी कह देते हैं या प्रश्नोत्तर पद्धति भी कह देते हैं। ठीक है, अब ये पद्धति क्या है इसको हम बहुत ध्यान समझते हैं। इस पद्धति की पांच जो है विशेषताएं हैं। सबसे पहले संदेहात्मक, ठीक है, दूसरा जो है वाद विवादात्मक, तीसरा जो है परिभाषात्मक या प्रत्यात्मक, चौथा जो है अनुभवात्मक या आगमनात्मक और पांचवा जो है निगमनात्मक। ठीक है, इन पांचों पॉइंट को आप याद करके रखेंगे। मैं एक एक पॉइंट को भी डिस-, डिटेल डिस्कस करूंगा, पर आपको ये पांचों पॉइंट याद होने चाहिए कि सुकरात की जो द्वंद्वात्मक पद्धति या प्रश्नोत्तर पद्धति, उसके पांच विशेषताएं या पांच भाग हैं। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं। अब देखिए सबसे पहले ये भी हो सकता है कि इस पर इंडिविजुअल क्वेश्चन आ जाए, सिंपल क्वेश्चन पूछ सकता है संदेहात्मक पद्धति, सुकरात की संदेहात्मक पद्धति क्या है, या इंडिविजुअल क्वेश्चन पूछ सकता है कि सुकरात की वाद विवादात्मक पद्धति का स्पष्ट कीजिए, तो इससे भी इंडिविजुअल क्वेश्चन हो सकता है, तो हम इसको इंडिविजुअली भी पढ़ते हैं। ठीक, सबसे पहले संदेहात्मक, तो संदेहात्मक क्या कहलाता है? संदेहात्मक कहने का मतलब है कि हमें क्या करना है, संदेह करना है। हम जीवन में संदेह, कई बार हम संदेह करते हैं, क्यों करते हैं? क्योंकि सामने दी गई वस्तु या बात पर हमें विश्वास नहीं होता है, तो हम क्या करते हैं, डाउट करते हैं। तो ये संदेहात्मक पद्धति जो है सुकरात के बाद आगे चल के डेकार्ट ने भी अपने दर्शन में यूज की थी। डेकार्ट जो है बुद्धिवादी दार्शनिक है, आधुनिक पाश्चात्य दर्शन का प्रारंभ ही डेकार्ट से होता है। डेकार्ट एक बुद्धिवादी दार्शनिक है और वो अपनी मेथड में को भी यूज जो करता है वो डाउट मेथड करता है, यानी कि वह संदेह करता है इस जगत पे, जीवन पे। वो कहता है हम किसी भी सत्य को हम पहले प्रारंभ में स्वीकार नहीं करेंगे, हम उस पर क्या करेंगे, संदेह करेंगे, डाउट करेंगे। और एक दार्शनिक का यह परम कर्तव्य है कि वह इस दुनिया के जितने भी तथ्य है, जीव है, जगत है, उसको प्रारंभिक तौर पर स्वीकार नहीं करना, उस पर क्या करना है, संदेह करना है, डाउट करना है। हम संदेह करेंगे, ठीक है। तो इस तरह सुकरात जो है क्या करता है, सुकरात जो है संदेहात्मक पद्धति का विकास करता है, डेकार्ट भी इसी से करता है। अभी अब देखिए इस संदेह पद्धति में सबसे पहले क्या करता है सुकरात, ये कहता है कि सर्वप्रथम हमें किसी भी विषय वस्तु के बारे में जब भी हम चर्चा कर रहे हैं, ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं, हमें क्या बनना होगा, अज्ञानी बनना होगा। ठीक है, सुकरात की सबसे खास बात थी। अच्छा, सुकरात का बहुत प्रसिद्ध कथन भी है, क्या कथन है कि मैं इतना जानता हूं कि मैं कुछ नहीं जानता हूं। ये सुकरात ने कहा कि मैं ये जानता हूं कि मैं कुछ नहीं जानता हूं, यही उसके, उसके बुद्धिमत्ता होने का परिचय था। तो सुकरात ने कहा कि जब भी हमें किसी विषय को जानना है, किसी वस्तु को, जीवन को, जगत को, नैतिक जगत को, किसी भी विषय को जानना है, हमें सर्वप्रथम क्या बनना पड़ेगा, अज्ञानी बनना पड़ेगा। इसको ही सोक्रेटिक विडंबना कहते हैं। सोक्रेटिक विडंबना मतलब कि आप अज्ञानी बन जाओ। बात समझ में आई? आप कहोगे कि कैसे? देखिए इससे क्या होता है, ये एक प्रकार से इसको कह सकते हैं बौद्धिक विनयशीलता आती है इससे। मतलब सुकरात ये कहता है कि ज्ञान प्राप्त करने के लिए हमें बौद्धिक विनयशील होना जरूरी है। बौद्धिक विनयशीलता कहने का मतलब है कि यदि कोई आपको कोई बात बताने आ रहा है, आप उसकी बात को सुन ही नहीं रहे हो और अपनी अपनी बात कहे जा रहे हो, तो हम कहेंगे कि आप ज्ञान प्राप्त नहीं कर रहे हो, ज्ञान दे रहे हो। ठीक है, जब भी कोई व्यक्ति किसी विषय में समझाने का प्रयास करता है तो हमेशा सदैव सर्वप्रथम हमें क्या बनना होगा, इस तरह से उस ज्ञान को प्राप्त करना है कि जैसे हमें उस विषय के बारे में कोई भी जानकारी न हो। इसका फायदा क्या होता है, इसका लाभ क्या है? देखिए, जब कोई आपको किसी विषय में समझा रहा है तो आप उस उस ज्ञान को, जब उसकी बात को जो ग्रहण कर रहे हो, तो ग्रहण करते समय आपकी अपनी भी कुछ पूर्व मान्यता होती है उस विषय के प्रति। आप भी उस विषय में कोई जानकारी रखते हो, आपकी पूर्व मान्यता है, पूर्वाग्रह है, रूढ़ युक्तियां हैं, तो आप सत्य पर नहीं पहुंच पाओगे। बात समझ में आ रही है आपको अच्छे से? जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए, जैसे मान लो कि पीएससी जो है, ठीक है, अब कोई विद्यार्थी, मान लीजिए मेरे पास एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं आपको, मैं कि मेरे पास बहुत सारे विद्यार्थी आते हैं और कहते हैं कि सर हमको पीएससी की तैयारी करना है। मैंने कहा ठीक है, तो कैसे करना है मुझसे प्रश्न पूछते हैं, तो मैं उनको समझाने का प्रयास करता हूं कि ऐसे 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 पढ़ना है, किंतु वो बच्चा ऑलरेडी बहुत जगह से बातें सुन चुका है, अपने सीनियर से, माता से, पिता से और भी तमाम लोगों से बहुत सारी जानकारी जानता है पीएससी के बारे में। तो मुझसे जो है वो सुनने की बजाय फिर मुझसे आर्ग्यूमेंट करने लगता है, वो प्रश्न करने लगता है, प्रश्न करता है अरे सर इसमें तो ये तकलीफ भी है, एग्जाम नहीं होती है, सिलेबस कंप्लीट नहीं होता है, ये कैसे होगा, बहुत सारी सुविधाएं, सर इसमें तो चार पाँच साल लग जाते हैं, कैसे तैयारी होगी, इतने सारे उसके। अब अब जो बात मैं उसको समझाने जा रहा हूँ वो समझने की स्थिति में नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि उसके अंदर अभी बौद्धिक विनयशीलता नहीं है, वो अपने आप को अज्ञानी नहीं मान रहा है, वो अपने आप को ज्ञानी मान रहा है। हमारी सबसे बड़ी समस्या सीखने की यही है कि हम ज़्यादातर चीज़ें इसलिए नहीं सीख पाते हैं क्योंकि हम पहले से अपने आप को बौद्धिक मान लेते हैं, पहले से हम अपने आप को ज्ञानी मान लेते हैं। तो सुकरात ने कहा हमें क्या करना है, इसको बोलते हैं सोक्रेटिक विडंबना, है ना, सोक्रेटिक आयरोनी जिसको हम कहते हैं कि हमें क्या करना, अज्ञानी बन जाना है। सुकरात के पास कोई भी विद्यार्थी आता था और प्रश्न पूछता था तो सुकरात एकदम अरे मुझे तो पता ही नहीं इस बारे में, अज्ञानी बन जाते थे और उससे ही जवाब मांगता, अच्छा तुम बताओ क्या उत्तर होगा इसका, मुझे तो कुछ इस बारे में विषय में जानकारी नहीं है। अज्ञानी बनना, अज्ञानी बनने से क्या होता है, हमारे पूर्वाग्रह रूढ़ मुक्त, हमारा दिमाग मुक्त हो जाता है और जब दिमाग मुक्त हो जाता है तो हम उसकी बात को उसी रूप में ग्रहण कर पाते हैं। ठीक है, इससे बौद्धिक विनयशीलता भी आती है। बौद्धिक विनयशीलता का मतलब हम उसकी बात को बेहतर तरीके से सुन पाते हैं, समझ पाते हैं, तभी हम सत्य पर पहुंच पाएंगे। देखो सत्य, मैंने कहा कि दार्शनिक पद्धति जो है निष्पक्ष होना चाहिए, तटस्थ होना चाहिए, उसमें अपनी भावनाओं का मिलावट नहीं होना चाहिए। यदि हम सत्य पर नहीं पहुंच पाएंगे। सत्य को जानने के लिए हमें अपने दिमाग में सारे विचारों, मान्यताओं, विचारधाराओं का क्या करना होगा, खंडन करना होगा। ठीक है, तो यहां पर सुकरात क्या करते हैं, संदेह करते हैं, वो डाउट करते हैं। अच्छा, एक तो ये हो गया, दूसरा ये कि ये सोफिस्टों के संदेहवाद से अलग है। ठीक है, और सोफिस्टों के संदेहवाद से अलग क्यों है? क्योंकि सोफिस्टों के संदेहवाद में वो साध्य है, साधन नहीं है। जबकि सुकरात सत्य को संदेहात्मक नहीं मानते हैं। ध्यान देंगे यहां पर आप कि सुकरात जो है वो सत्य को संदेहात्मक नहीं मानते हैं, क्योंकि ये जो संदेहात्मक या संदेहवाद है यह सत्य तक पहुंचने का साधन है।
ठीक है, सोफिस्टों का जो संदेहवाद है वो निश्चयात्मक है। बात ध्यान देंगे, सोफिस्टों का जो संदेहवाद है वो निश्चयात्मक है। क्यों? क्योंकि सोफिस्टों ने अनुभव को, इंद्रिय संवेदनाओं को ही ज्ञान का विषय मान लिया है, और जब ज्ञान सबका अलग-अलग होगा तो ज्ञान आत्मनिष्ठ हो जाएगा, तो वहां पर क्या उत्पन्न होगा? संदेह उत्पन्न हो जाएगा। किंतु सुकरात ने कहा कि हम जिस सत्य को या ज्ञान को प्राप्त करना चाहते हैं वहां पर संदेह केवल एक साधन के रूप में है। किसके रूप में? साधन के रूप में। कहां पहुंचने के लिए? सत्य के रूप में। संदेहवाद या संदेहात्मक जो है वो हमारे दर्शन में साध्य नहीं है, वो केवल साधन तक है। क्लियर है? और हम इस तरह जब हर एक डाउट पर, मतलब हर एक फैक्ट पे संदेह करेंगे तो हम सत्य की खोज में आगे बढ़ते चले जाएंगे, और जब हमें सत्य प्राप्त हो जाएगा तो हमारा संदेह क्या हो जाएगा? समाप्त हो जाएगा। ठीक है, मुझे लगता है कि ये सुकरात का यह मेथड बहुत अच्छा मेथड है। आप जिंदगी में किसी भी व्यक्ति पर पहली बार में विश्वास नहीं करना है, पहली बार हमेशा क्या करना है, उस पर डाउट करना है। कोई ये कहे कि आपसे कहे कि मैं आपको टॉपर बना दूंगा, आप डाउट कीजिए, संदेह कीजिए, कैसे बना देगा, क्या इसके पास पॉलिसी, आप विश्वास मत कीजिए। कोई आपसे कहे कि आपकी एक करोड़ की लॉटरी खुल गई है, जैसे बहुत तरह के फ्रॉड होते हैं, आप डाउट कीजिए ऐसे कैसे खुल सकती है। जीवन में आपसे कोई भी व्यक्ति कोई भी बात कह रहा है उस पर आप संदेह कीजिए। संदेह करना आपके, आपको सत्य तक पहुंचाने का एक साधन है। ध्यान रखना, संदेह जो है वो साध्य नहीं होना चाहिए, सदैव साधन होना चाहिए। चार पांच प्रश्न पूछकर अपनी जिज्ञासाओं को, अपने मन में उत्पन्न प्रश्नों को शांत करना चाहिए, सदैव संदेह करना चाहिए। कल मैं सदगुरु का कोट भी पढ़ रहा था, सदगुरु ने भी इसमें कल बहुत अच्छी बात लिखी है कि संदेह जो है, संदेहवाद जो है, संदेह करना जो है वह मनु, अगर आप संदेह करते हो तो मनुष्य को वह सत्य के मार्ग पर ले जाता है, किंतु शक जो है वह आपको गलत मार्ग पर ले जाता है। ध्यान रखना, शक जो है वो एक मानसिक बीमारी है। शक करेंगे तो ये बीमारी है, शक का कोई अंत नहीं है और उसका कोई समाधान भी नहीं है, किंतु संदेह के समाधान होते हैं। संदेह से हम सत्य पर पहुंचते हैं, संदेह से हम गलत मार्ग पर पहुंचने से हम बच जाते हैं। तो सुकरात का जो सबसे पहला और इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या था? संदेहवाद। संदेह करना है, अपने आप को अज्ञानी बताना है, सामने वाले की बात को सुनना है, उसमें बौद्धिक विनयशीलता होनी चाहिए, और इस संदेह करते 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 हमें कहाँ सत्य तक पहुंचना है। हमें एकदम से किसी भी बात पर विश्वास नहीं कर लेना है, ठीक है, चाहे कोई कितना ही प्रिय क्यों ना हो। सुकरात के कई विद्यार्थी बहुत प्रिय थे, किंतु सुकरात विश्वास नहीं करते थे। क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं है? तो ध्यान रखना, सुकरात के दर्शन में संदेहवाद जो है वह केवल सत्य की प्राप्ति का साधन है, वह साध्य नहीं है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। तो ये पहला पॉइंट हुआ। दूसरा जो है क्या है? वाद विवादात्मक। ये सबसे बेहतरीन शैली है सुकरात की सत्य को प्राप्त करने की वाद विवादात्मक, क्योंकि सुकरात जो है किसी सत्य को, मतलब सुकरात ऐसा नहीं थे कि विद्यार्थी बैठ गए हैं, उनके शिष्य बैठ गए हैं और सुकरात भाषण दे रहे हैं। सुकरात ने सदैव अपना ज्ञान जो है प्रश्नोत्तर शैली में दिया है, हमेशा अपने विद्यार्थियों से वाद विवाद किया है, चर्चा की है और फिर सत्य तक पहुंचे हैं। इसलिए इस वाद विवादात्मक को आप प्रश्नोत्तर शैली भी कह सकते हो, इसको द्वंद्वात्मक शैली भी कह सकते हो। ठीक है, देखते हैं क्या है। देखिए ये प्रश्नोत्तर शैली मैं बता ही चुका हूं, इसका शिक्षात्मक महत्व बहुत ज्यादा है। क्यों शिक्षात्मक महत्व है? क्योंकि इस वाद विवादात्मक जो सिद्धांत से क्या करना चाहते हैं, वो अपने विद्यार्थियों को शिक्षा देना चाहते हैं कि किस तरह से हम सत्य पर पहुंच सकते हैं। ठीक है, कैसे करते हैं? अब देखिए ये वाद विवाद और प्रश्नोत्तर करते हुए सत्य तक पहुंचना है, कैसे पहुंचना है, अब इसको देखिए, समझिए ध्यान से। देखिए क्या करते हैं सुकरात कि जैसे मान लो कोई विद्यार्थी, उनके पास कोई शिष्य आया, तो सुकरात अपने विद्यार्थी से क्या करते हैं, कोई प्रश्न करते हैं। ठीक है, ठीक, सुकरात ने अपने किसी विद्यार्थी शिष्य से क्या किया, प्रश्न किया और कहा कि अब इस प्रश्न का उत्तर दो। तो विद्यार्थी ने उसका क्या दिया, एक समाधान, एक समाधान, अस्थायी समाधान हम उसको कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, एक अस्थायी समाधान। अस्थायी समाधान क्यों है? क्योंकि अभी हम सत्य तक नहीं पहुंचे हैं। एक अस्थायी समाधान प्रस्तुत किया उसने। ठीक है, सुकरात ने फिर इसकी क्या कर दी, आलोचना कर दी। ठीक, मतलब जो समाधान प्रस्तुत किया विद्यार्थी उसकी आलोचना कर दी। अब इस आलोचना के बाद पुनः अपने उस, पुनः उस शिष्य ने, विद्यार्थी ने क्या किया, अपने उत्तर में संशोधन किया। फिर एक क्या हुआ, एक संशोधित उत्तर हो गया। ठीक है, इस संशोधित उत्तर की सुकरात ने पुनः आलोचना कर दी, पुनः उस पर प्रश्न कर दिए। फिर उस विद्यार्थी ने एक नया आंसर दिया। फिर इस नए आंसर पर सुकरात ने फिर क्या कर दिया, फिर क्वेश्चन कर दिया, फिर नया एक आंसर हुआ। इस तरह से ये प्रश्नोत्तर शैली के माध्यम से क्या होता है, जो विद्यार्थी या व्यक्ति है निरंतर अपने उत्तर का सुधार करते जाता है और वो अंत तक कहां पहुंच जाता है, वो सत्य तक पहुंच जाता है। सुकरात वहां तब तक प्रश्न करते हैं जब तक कि हम एक सत्य पर, यानी कि एक सार्वभौम सत्य पर न पहुंच पाए। बात समझ, इसका मैं एग्जाम्पल दूंगा आगे चल के, जब हम प्रत्यय को पढ़ेंगे तो मैं इसका और अच्छे एग्जाम्पल्स आपको दूंगा। अभी आपको बात समझ में आई, कोई डाउट तो नहीं है, क्लियर है? फिर समझिए, देखिए क्या है कि ये सुकरात की दार्शनिक पद्धति का सबसे महत्वपूर्ण पार्ट है वाद विवादात्मक। इसको जो है हम कह सकते हैं, इसको प्रश्नोत्तर शैली भी कह सकते हैं, इसी को द्वंद्वात्मक शैली भी कह सकते हैं। इसके माध्यम से सुकरात जो है इसके सत्य तक सत्य तक पहुंचता है या जो है निष्कर्ष तक पहुंचता है, उसमें प्रश्नोत्तर शैली होती है, वो वाद विवादात्मक होता है। जैसे कि हम देखते हैं ना, पहले आया पक्ष, फिर आया विपक्ष और फिर आया समपक्ष। तो जिस तरह से क्या करते हैं कि सुकरात ने प्रश्न पूछा, उसका उत्तर दिया, फिर उस उत्तर की आलोचना करी, फिर उस उत्तर के समाधान हेतु फिर एक नया समाधान दिया, फिर उसका सुकरात ने आलोचना करी, प्रश्न किया, फिर उसने एक नया समाधान प्रस्तुत किया। इस तरह से यह प्रश्नोत्तर शैली तब तक चलती रहेगी जब तक कि हम वास्तविक यथार्थ सत्य तक नहीं पहुंच पाएंगे। ठीक है, कोई डाउट तो नहीं है।
बात समझ में आ रही है आपको अच्छे से? तो ये क्या है उसकी, ये उसकी वाद विवादात्मक शैली। इसका जो सुकरात का जो पर्पस है वो इसके माध्यम से क्या सिद्ध करना चाह रहा है, वह इसके माध्यम से ये बताना चाह रहा है कि जो ज्ञान जो है वो क्या है, वो आत्मा का सहज गुण है। ध्यान रखना, शब्द पर ध्यान देंगे, ज्ञान जो है वह आत्मा का सहज गुण है, मतलब कि वह ज्ञान अंदर से आता है, बाहर से नहीं आता है। अच्छा, बाहर से क्यों नहीं आएगा? क्योंकि अगर सुकरात भी यह स्वीकार कर लेंगे कि ज्ञान हमारे बाह्य जगत से आ रहा है, तो फिर सुकरात और सोफिस्ट का अंतर क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। मैंने आपसे पहले ही कहा कि सुकरात जो है अनुभववाद का खंडन करना चाहते हैं। हमने कल ही पढ़ा था बुद्धिवाद और अनुभववाद। तो जब भी हम अनुभववाद का खंडन करेंगे तो हमें सदैव ज्ञान कहां से बताना पड़ेगा, अंतर्निहित से, आत्मज्ञान से बताना पड़ेगा। क्योंकि अगर हमने बाह्य जगत से ज्ञान स्थापित कर लिया, स्वीकार कर लिया, तो हम अनुभववादी हो जाएंगे, और अनुभववादी हो जाएंगे तो सत्य क्या हो जाएगा, सापेक्षिक हो जाएगा। हमें सत्य को, ज्ञान को क्या करना है, वस्तुनिष्ठ करना है, सार्वभौम करना है, सर्वमान्य करना है, स्थायी करना है, अपरिवर्तनशील करना है। इसलिए सुकरात ने कहा कि इस प्रश्नोत्तर शैली के माध्यम से जब हम सत्य पर पहुंचेंगे तो उससे यही बात निकलती है कि जो ज्ञान जो है वह आत्मा का सहज गुण है। ज्ञान हमारे अंदर से आता है, ज्ञान कहीं बाहर से नहीं आता है। क्लियर है? इसका, उसको इन्होंने इस वादवात्मक शैली के माध्यम से उन्होंने कहा कि इसकी तुलना धात्रिक प्रणाली से करिए। ये धात्री शब्द पर ध्यान दीजिएगा आप लोग। धात्री का मतलब होता है दाई, एक प्रकार से दाई को हम धात्री कहते हैं। अच्छा, दाई क्या करती है? दाई जो उस तत्कालीन समय में उन्होंने उदाहरण दिया, उनकी माता भी दाई थी, तो उन्होंने इसी का एग्जाम्पल दिया कि दाई क्या करती है, दाई जो है बच्चे को कहीं बाहर से नहीं लाती है, उस प्रसव पीड़ा में दाई क्या करती है, उस बच्चे को मां के गर्भ से उस बच्चे को बाहर निकालने का प्रयास करती है। ठीक है, तो बच्चा कहीं बाहर से नहीं आया है, वो जो है गर्भवती महिला से ही आया है, तो उसके प्रसव पीड़ा में सहायक करती। ठीक इसी तरह वो कहते हैं कि ज्ञान कहीं बाहर से नहीं आता है, जैसे बच्चा हमारे अंदर से जन्म लेता उसी तरह ज्ञान भी कहीं बाहर से नहीं आता है, ज्ञान भी हमारे अंदर से ही आता है। तो हमें अंतर मन को देखना होगा, अंतर बौद्धिक दृष्टिकोण से देखना होगा, ज्ञान हमारे अंदर है। और यह ज्ञान को बाहर निकालने के लिए क्या किया उन्होंने, प्रश्नोत्तर शैली का विकास किया। ठीक है, तो इसी तरह शिक्षा का कार्य क्या है, यहाँ पर यह शिक्षा, मैंने कहा ना शिक्षात्मक महत्व है, तो यहाँ शिक्षा का कार्य क्या है, ज्ञान का कार्य क्या है, यहाँ महत्व क्या हो जाएगा कि आत्मा में निहित ज्ञान को प्रस्फुटित करना है। ये वादविवादात्मक शैली जो हम करेंगे इसका शिक्षात्मक महत्व है, क्योंकि इसके माध्यम से सुकरात अपने विद्यार्थियों को शिक्षा देता था। तो उसका काम क्या है, उसने कहा कि ये, ये दाई की तरह, दाई की तरह है, आपके अंदर जो आत्मा में निहित गुण जो है, जो ज्ञान जो है, उस ज्ञान को दाई की तरह बाहर निकालना है। ठीक है, तो निष्कर्ष ये निकलता है कि ज्ञान बाहर से नहीं आता है, और जब ज्ञान हमारे अंदर से आएगा, और सबके पास बुद्धि, अंदर का मतलब बुद्धि, बुद्धि से जब ज्ञान आएगा, और बुद्धि सबके पास कैसी है, एक जैसी है, तो बुद्धि से निकला हुआ ज्ञान ही क्या होगा, सर्वसम्मत सत्य होगा, और वह वस्तुनिष्ठ होगा और वह सर्वमान्य होगा।
ठीक है, कोई डाउट तो नहीं, तो याद रहेगा आप लोग को, ये वाद विवादात्मक शैली हो जाएगी। फिर जो है आपका तीसरा जो है वह है परिभाषात्मक या प्रत्ययात्मक। ठीक है, जो इसकी तीसरी जो सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है, ठीक है, इसको हम बहुत ध्यान समझते हैं क्योंकि यहीं से सुकरात की ज्ञान मीमांसा का भी जन्म होता है और यहीं से जो है प्रत्ययवाद का भी एक प्रकार से जन्म होता है, जो आगे चलकर आपको प्लेटो के दर्शन में और अरस्तु के दर्शन में भी दिखाई देगा। ठीक है, देखिए वो क्या कहता है कि जो ज्ञान जो होता है, अभी तो हमने प्राप्त कर लिया, पहला तो हमने ज्ञान प्राप्ति के लिए या सत्य प्राप्ति के लिए क्या किया, संदेहात्मक पद्धति का प्रयोग किया। ठीक है, कि हम संदेह करेंगे कब तक, जब तक सत्य तक ना पहुंच पाए। इस संदेह की प्रक्रिया हम कैसे कैसे लागू करेंगे, प्रश्नोत्तर के माध्यम से हम लागू करेंगे। हम डाउट करेंगे, क्वेश्चन पूछेंगे, आंसर देगा, फिर डाउट करेंगे, फिर क्वेश्चन पूछेगा, फिर डाउट करेंगे। बात समझ में आ रही है? इस तरह से हम सत्य तक पहुंचेंगे। किंतु प्रश्न उत्पन्न होता है कि जो ज्ञान जो निकल कर रहा है, ज्ञान है क्या, कैसा ज्ञान होगा वो? तो यहां पर वो ज्ञान को परिभाषात्मक या प्रत्ययात्मक कहते हैं। देखो प्रत्यय शब्द से ही प्रत्ययात्मक बना है। कहीं कहीं सुकरात के दर्शन में इस शब्द के लिए संप्रत्यय वर्ड भी यूज किया है। इंग्लिश में उसको हम कॉन्सेप्ट कहेंगे। क्या कहेंगे? कॉन्सेप्ट। यानी प्रत्यय का मतलब क्या होता है? कॉन्सेप्ट। तो यहां पर उन्होंने कहा कि जो ज्ञान जो होता है वह परिभाषाओं द्वारा निर्मित प्रत्ययों से, मतलब परिभाषाओं द्वारा प्राप्त प्रत्ययों से निर्मित होता है। यानी ज्ञान किसका होता है? प्रत्ययों का होता है। सुकरात ने अब स्पष्ट कर दिया है ज्ञान किसका होगा, प्रत्ययों का। अब प्रश्न है कि प्रत्यय क्या है, समझते हैं इसको भी हम लोग। ठीक है, देखिए परिभाषा का मतलब क्या होता है कि किसी वर्ग या जाति में निहित सामान्य गुण को ही हम क्या कहते हैं, परिभाषा कहते हैं। और ये जो परिभाषा जो बनती है उसी से हमें क्या प्राप्त होता है, प्रत्यय प्राप्त होता है। अब इसको थोड़ा समझने का और हम प्रयास करें। देखिए इसको समझिए आप प्लीज कि कोई भी जैसे वस्तु होती है, ठीक है, उस वस्तु के दो गुण हो सकते हैं। एक विशेष गुण जो कि हम कह सकते हैं हर एक व्यक्ति में अलग-अलग होंगे, हर वस्तु में अलग-अलग होंगे, और एक होते हैं सामान्य गुण जो कि सब वस्तु में क्या होंगे, समान होंगे। ध्यान देंगे आप थोड़ी देर के लिए, कोई भी वस्तु की अगर हम कल्पना करते हैं तो उसमें दो ही गुण होंगे, एक विशेष होंगे और एक क्या होंगे, सामान्य होंगे। विशेष जो होंगे वो सब वस्तुओं में अलग-अलग अलग होंगे, उसमें विविधता होगी, किंतु उसमें निहित जो आ, कह सकते हैं जो समान गुण होंगे, एक जैसे गुण जो होंगे, उसी को हम क्या कहते हैं, सामान्य गुण कहते हैं। कुल मिलाकर कोई भी वस्तु जो होती है उस वस्तु का एक सार तत्व होता है, एक एसेंस होता है, उस एसेंस को ही हम सामान्यतः क्या कहते हैं, सामान्य गुण कह देते हैं। और इस सामान्य गुणों के माध्यम से ही उस वस्तु की परिभाषा बनती है। ध्यान रखना, किसी भी वस्तु की परिभाषा उसके सामान्य गुणों से बनती है, और जब यह परिभाषा बनेगी तो यह परिभाषा ही किसमें बदल जाएगी, प्रत्यय में बदल जाएगी। ठीक है, अब जैसे एग्जाम्पल के लिए आप देखिए, एग्जाम्पल के रूप में समझिए कि जैसे मैंने कहा मानव, मनुष्य, अब मनुष्य में दो गुण होंगे, एक क्या होगा? विशेष होगा, और एक क्या होगा आपका? आ, सामान्य होगा। अब देखिए, अब मनुष्य में जैसे ही मैं मनुष्य शब्द कहूंगा आपके दिमाग में एक मनुष्य का आकार प्रकार आ जाएगा। तो अभी जैसे ही मैंने मनुष्य कहा तो मनुष्य कहने के साथ में ही आपके दिमाग में एक मनुष्य का चित्र या विचार आ जाएगा, और वह विचार जो होगा वो वह उसका सार तत्व सामान्य गुणों से बनेगा, अभी विशेष नहीं होगा। ठीक है, तो ये जो ये मनुष्य का जो विचार आपके मन में आ रहा है यही सामान्य है। जैसे विशेष क्या होगा, कोई मनुष्य गोरा हो सकता है, कोई मनुष्य काला हो सकता है, कोई मनुष्य लंबा हो सकता है, कोई मनुष्य छोटा हो सकता है, किसी की उंगलियां बड़ी हो सकती है, कम हो सकती है, किसी का वेट ज्यादा हो सकता है, किसी का वेट कम हो सकता है। तो ये कैसे गुण हो गए? विशेष। किंतु प्रत्येक मनुष्य में एक मनुष्यत्व का गुण होता है, और वो कैसा होता है? सब में कॉमन होता है। <coughs> बात समझ में आ रही है आपको? ये क्या है? सामान्य है। जैसे मैं कहूं अमेरिकन मनुष्य, तो आपके दिमाग में एक मनुष्य का आइडिया है। अफ्रीकन मनुष्य, यूरोपियन मनुष्य, भारतीय, पाकिस्तानी, कैसा भी मानव बोलूंगा उसके अंदर कुछ सामान्य गुण है जिसके आधार पर आप मनुष्य की कल्पना कर लेते हो, उसका विचार ले आते हो। यही क्या कहलाएगा? सामान्य गुण। यह उसका सारतत्व कहलाएगा। बात समझ में आई आपको? अब देखिए, मैंने आपसे, आप देखिए किस तरह से आपके मन में परिभाषाएं हर वस्तु की बनी हुई है। मैं जैसे ही कहूंगा गाय, मैंने लिखा गाय शब्द, ठीक है, तो अब गाय लिखने के साथ में आपके दिमाग में गाय का चित्र आ गया। आपने कहीं भी कभी भी कोई गाय देखी होगी, आपका एक चित्र आ गया। तो वो चित्र जो है, अभी गाय में भी दो गुण हो सकते हैं, एक विशेष हो सकता है, एक सामान्य गुण हो सकता है। तो गाय के जो सामान्य गुण क्या है? गोत्व है। गाय के अंदर एक गोत्व है, उसके अंदर का एसेंस। <coughs> तो वो सामान्य के आधार पर आपने क्या किया, गाय का एक विचार बना लिया। ठीक है, ये विशेष गुण, जैसे गाय लाल हो सकती है, चितकबरी हो सकती है, काली हो सकती है, लंबी हो सकती है, पतली हो सकती है, ये इसका विशेष गुण है, किंतु इससे उसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये संवेदनाओं के विषय हैं, ये आज है कल नहीं है, किंतु ये जो सामान्य है वो इसके स्थायी गुण होते हैं, उसके निश्चित गुण होते हैं। यदि वस्तु के अंदर से सामान्य गुण को समाप्त कर दिया जाए तो वस्तु का क्या हो जाएगा? नाश हो जाएगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए, फिर समझिए ध्यान से आप लोग, जब तक अच्छे समझ नहीं आएगा हम आगे नहीं बढ़ेंगे, क्योंकि ये प्रत्ययवाद समझ नहीं आएगा तो प्लेटो भी समझ में नहीं आएगा। जैसे मान लीजिए एक गेंद है, ये मान लीजिए गोल एक गेंद है, ठीक है। अब गेंद के विशेष गुण क्या होंगे? गेंद के विशेष गुण हो सकते हैं, बड़ी हो सकती है, छोटी हो सकती है, उसके रंग अलग-अलग हो सकते हैं, यही इसके विशेष गुण है। किंतु इसके सामान्य गुण क्या होंगे कि गेंद की गोलाई जो है, <clears throat> उसका जो एसेंस जो है वो क्या है? गोलाई है। यदि इस गेंद को मैं बीच में से काट दूं तो क्या अब वो गेंद रह जाएगी? उस वस्तु का अस्तित्व का नाश हो जाएगा। ठीक है, किंतु उस वस्तु के, इस गेंद के नाश होने के बावजूद भी आपके मन से गेंद का विचार का नाश नहीं होगा। जैसे डायनासोर, डायनासोर समाप्त हो गए हैं, किंतु डायनासोर का जो विचार जो है, आइडिया जो है, वो आज भी हमारे मन में। अगर मान लो आगे तक कोई मनुष्य की प्रजाति समाप्त हो जाए, तब भी मनुष्य का विचार हमारे मन में है। मान लो कल को गाय इस जगत से ही समाप्त हो जाए, तब भी गाय का विचार, गाय का प्रत्यय जो है हमारे मन में है। तो सुकरात यह कहता है कि जो हमारा ज्ञान प्राप्त होता है, वो ज्ञान कैसा होता है? वो परिभाषाओं के द्वारा निर्मित प्रत्ययों से होता है। और परिभाषाएं कैसे बनती है? परिभाषा जो है किसी भी वस्तु के सामान्य गुणों से बनती है। ठीक है, जैसे एक और एग्जांपल हम देखते हैं। जैसे मैं कहूं कि आप बताओ त्रिभुज, मान लो ये, ये अब इसको आप देखिए, ये, ये एक त्रिभुज बनाया मैंने, ठीक है, आ, फिर मैंने जो है ये त्रिभुज बना दिया, फिर मान लेते हैं मैंने कि ये त्रिभुज बना दिया। ये सब क्या है? एक प्रकार का ट्रायंगल है, त्रिभुज है। त्रिभुज की परिभाषा क्या होती है? त्रिभुज की परिभाषा ये होती है कि तीन भुजाओं की आकृति को हम क्या कहते हैं? त्रिभुज कहते हैं। जिसकी भी तीन भुजा होगी और ट्रायंगल कहलाएगा। अब ये त्रिभुज जो है, ये तीनों को हम क्या कहेंगे? एक शब्द में क्या कहेंगे? त्रिभुज कहेंगे, क्योंकि ये परिभाषा को कंप्लीट कर रहे हैं और ये परिभाषा इनके सामान्य गुणों के आधार बनी है। अब त्रिभुज के भी कई हो सकते हैं, समबाहु त्रिभुज, विषमबाहु त्रिभुज, कई प्रकार हो सकते हैं त्रिभुजों के, वो विशेष है। किंतु हम ज्ञान किसका प्राप्त कर रहे हैं? हम ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं सामान्य का। ये त्रिभुज के अलग-अलग प्रकार हो सकते हैं, किंतु इसके अंदर एक सामान्य बात है, वो क्या? तीन भुजाओं से घिरी हुई आकृति है। तो यही क्या होगा? यही ज्ञान होगा। और ये ज्ञान कभी भी जो है आत्मनिष्ठ नहीं हो सकता है। ठीक है, मतलब कि आप जो है, फिर मैं दोहराता हूं, आप जो है मतलब भारत में रहते हो तो मनुष्य को देखते हो, आप अमेरिका जाते हो तो मनुष्य को देखते हो, अफ्रीका जाते हो तो मनुष्य को देखते हो, यूरोप जाते हो तो मनुष्य को देखते हो। क्यों? उनमें सब में विविधता है, किंतु हमारे अंदर मनुष्य का एक विचार है। हम जान जाते हैं कि ये मनुष्य है, उसके दो हाथ हैं, दो पैर है, चेतन सत्ता है, दो आंखें हैं, वो चेतनशील प्राणी होता है, तो हम कहते हैं ये मनुष्य है। बात समझ में आई? कुल हमारे एक इसेंस, हर एक प्रजाति का एक इसेंस है। जैसे मैं एग्जाम्पल लिखूंगा आम, अब देखिए मैंने लिखा शब्द आम, तो अब आम की कई सारी प्रजातियां हैं, है ना, दशहरी है, लंगड़ा है, तोतापरी है, अल्फांजो है, कलमी है, आम के कई प्रकार हैं। तो ये जो प्रकार जो है ये विशेष है, किंतु आम का एक विचार वो कॉमन है, वो जो क्या है सामान्य है। हम तोतापरी को भी आम ही कहेंगे, हम अल्फांजो को भी आम ही कहेंगे, हम लंगड़ा को भी आम ही कहेंगे। बात समझ में आ रही है? मतलब प्रजातियां कई हैं, पर उन प्रजातियों की जाति एक है, वो क्या है? आम है। ठीक है, मैंने अब देखो, अब मैं लिखता हूं आपको गुलाब, मैंने शब्द लिखा गुलाब, ठीक है। अब आपके मन में एक गुलाब का इमेजिनेशन आ जाएगा, है ना। अब देखिए गुलाब लाल भी हो सकता है, नीला भी हो सकता है, पीला भी हो, आजकल तो कई प्रजातियों के आते हैं। तो गुलाब का गुलाब का प्रत्यय, हम सारे गुलाबों को रख देंगे, हम सारे आमों को रख देंगे, तो उसमें से कॉमन बात क्या निकल कर आ रही है? वो है आम होना उसका, कि उसकी एक गोलाई लंबाई होगी, उसकी एक मिठास होगी, उसका पीलापन होगा। तो उससे हमने क्या किया, एक सामान्य प्रत्यय बना दिया।
बात समझ में आई? कुल मिला के इस जगत में किसी भी वस्तु का जो एसेंस होता है, उसका जो सार तत्व जो होता है, वो सार तत्व ही उसके सामान्य गुणों को बताता है और उस सामान्य गुणों से उस वस्तु की एक परिभाषा बनती है और वह परिभाषा ही क्या कहलाती है? प्रत्यय कहलाती है। अतः ये प्रत्यय जो होंगे यही क्या होंगे? यही ज्ञान के विषय होंगे। ध्यान रखना, परिभाषात्मक प्रत्ययात्मक। तो सुकरात के अनुसार ज्ञान के विषय क्या होंगे? प्रत्यय होंगे। ज्ञान किसका होगा? प्रत्ययों का होगा, क्योंकि आम की प्रजातियां नष्ट हो सकती है किंतु आम का विचार, आम का प्रत्यय कभी भी नष्ट नहीं हो सकता है। ठीक है, तो ये बाह्य जगत की वस्तु जो है ये नष्ट होगी, किंतु इनके बारे में हमारे जो विचार हैं वो कभी नष्ट नहीं होंगे। आ, हमें जो है वस्तु का ज्ञान नहीं होता है, ध्यान देना, हमें वस्तु का ज्ञान नहीं हो रहा है, हमें वस्तु में निहित उस सामान्य गुण का, प्रत्यय का ज्ञान है। वस्तु का क्या है, आज है कल नहीं है, किंतु प्रत्यय स्थायी है और इस प्रत्ययों के माध्यम से ही हम उस वस्तु को पहचानते हैं। और यह प्रत्यय अभी हमने पढ़ा, यह प्रत्यय कहाँ है? हमारी बुद्धि में, हमारी आत्मा में है। मैंने आपको कल की क्लास में पढ़ाया था कि जो भी बुद्धिवादी दार्शनिक होगा वह कैसा होगा? अनिवार्यतः प्रत्ययों को, ज्ञान को जन्मजात मानेगा, क्योंकि वो ज्ञान को बाहर से नहीं मानता है। और ये प्रत्यय कहाँ है? हमारे सब बुद्धि में फिट है, हमारे अंदर सब तरह के आइडियाज, जितनी प्रजातियों की वस्तुएं हैं उसके सबके आइडिया। जैसे मैंने कहा साइकिल, तो साइकिल बहुत सारी विविधताएं हैं, पर हमारे पास साइकिल का एक आइडिया है कि दो पहिए होते हैं, हैंडल होता है, सीट होता है, इसको साइकिल कहते हैं। हमारे पास में क्या एक आइडिया है। आप उसमें कितनी भी डिजाइन डाल दो, आप गियर की साइकिल बना दो, आप उसकी जो है टायर को चौड़े कर दो, वो रहेगी तो अल्टीमेटली क्या? साइकिल, क्योंकि हमारे पास साइकिल का क्या एक आइडिया है। आप संसार की कोई वस्तु देख लो, उसकी एक प्रजाति होगी, उसकी एक जाति होगी, उसका एक वर्ग होगा और उसके कुछ सामान्य गुण होंगे, और इन सामान्य गुणों के आधार पर एक प्रत्यय का निर्माण होता है। और यह प्रत्यय क्या होगा? स्थायी होगा, यह प्रत्यय नित्य होगा, यह प्रत्यय अपरिवर्तनशील होगा। अतः ज्ञान के विषय क्या हैं? प्रत्यय हैं। तो यहीं से जो है संप्रत्यय या प्रत्यय की अवधारणा का विकास होता है। ठीक है, कोई डाउट तो नहीं है? चलिए हम लोग आगे। उम्मीद करता हूं कि आपको यह बात समझ में आई होगी, अगर नहीं भी आई है तो आप मुझसे फिर डिस्कस कर लीजिएगा। ठीक, चलिए आगे चलते हैं हम लोग। अब आता है क्या, अब देखिए दो पद्धति और मतलब है तीन हमने पढ़ चुके हैं, दो में एक आगमन पद्धति और एक निगमन पद्धति। सुकरात किसी भी सत्य तक या सत्य के अनुसंधान करने के लिए दो पद्धतियों का और प्रयोग करते हैं, वो है आगमन और एक होता है निगमन। आपको आगमन निगमन समझ में आ, मतलब आ, पढ़ी होगी मेरे ख्याल से आपने ग्रेजुएशन में, है ना, इंडक्टिव एंड डिडक्टिव जो मेथड है उसको हम समझते हैं। आगमन का संबंध जो होता है वो अनुभवात अनुभव से होता है, इसको इसलिए उसको अनुभवात्मक पद्धति भी कहते हैं। देखिए सुकरात यद्यपि बुद्धिवादी दार्शनिक है, किंतु उसने अनुभवों का अवहेलना नहीं करी है, अवहेलनाओं को अस्वीकार नहीं किया, उन अनुभवों को प्राप्त कर उसने एक सत्य की खोज करने का प्रयास किया है। मतलब जब अनुभव हमको मिलते हैं तो विविधताओं से भरे जगत के अनुभव मिलते हैं। तो सुकरात कहता इस विविधता और अनेकता भरे जगत में ही हमें एकता की स्थापना करनी है, हमें जो है हमें एक तत्व को खोजना है, एक सत्य को खोज करना है, ठीक है। तो उन्होंने अपने सत्य को क्या किया, अपने सत्य को अनुभव से ही परीक्षण करने का प्रयास किया है। तो यहीं से आगमन पद्धति और निगमन पद्धति का विकास होता है। देखते हैं क्या है कि विभिन्न अनुभवों से किसी एक सत्य तक पहुंचना है। अभी चर्चा करी मैंने, ज्ञान प्रत्ययों से निर्मित है जो किस पर है, अनुभवों पर आश्रित है। मैंने अभी कहा कि हमारा जो ज्ञान जो है वो किससे बन रहा है, आइडियाज से, विचार से। और विचार कैसे बनते हैं, वस्तुओं के अनुभव से। हमने एक वस्तु को अनुभव किया, दो वस्तु को अनुभव किया, तीन वस्तु को अनुभव किया, और उसमें जो सामान्य गुण हमको मिले उससे हमने जो है प्रत्यय का निर्माण कर दिया और हमने उसको नाम दे दिया। बात समझ में आई आपको? जैसे <clears throat> हमने एक मनुष्य को देखा, दो मनुष्य को देखा, तीन मनुष्य को देखा, हमने कॉमन पॉइंट्स निकाल लिए, इनके सामान्य गुण है, ये ये गुण जिसमें होते हैं वो मनुष्य होता है। तो हमने उन सामान्य गुणों का एक प्रत्यय बनाया, उस प्रत्यय का नाम दे दिया मनुष्य। तो अब जब भी वो सामान्य गुण जिस व्यक्ति में भी दिखेंगे हम उसको क्या कह देंगे कि मनुष्य है ये। ठीक है, कोई डाउट तो नहीं है। चलिए, तो अनुभवों से वस्तु के सामान्य गुणों को पृथक करना, वही एक्सपीरियंस, हम किसी वस्तु को देखते हैं उसके जो है विशेष गुणों को अलग करके सामान्य गुणों को हम रखते हैं, उस सामान्य गुणों से परिभाषा बनाते हैं और उस परिभाषा से हम प्रत्ययों का निर्माण करते हैं। ठीक है, उन गुणों का सामान्यीकरण कर हम नाम कर देते हैं। सामान्यीकरण कर देते हैं मतलब हम जनरलाइजेशन कर देते हैं। हमने एक एक्सपीरियंस किया, दो एक्सपीरियंस किया, तीन एक्सपीरियंस किया और हमने एक कंक्लूजन बना दिया, और ये कंक्लूजन हमारा क्या है, ये सत्य तक पहुंचेगा। ठीक, इसको समझते हैं एग्जाम्पल से। और यही सामान्य प्रत्यय हमारे ज्ञान के क्या है, स्रोत होते हैं। यही चीज को मैं समझा रहा हूं। इसको समझते हैं कि ये मेथड कैसे काम करेगा। देखिए, जैसे एग्जाम्पल के लिए कैसे नामकरण होगा और सामान्यीकरण होगा। जैसे इसको आगमन पद्धति को समझाता हूं। आगमन पद्धति में क्या होता है, विशेषों से सामान्य की ओर चला जाता है। ध्यान देंगे, आगमन पद्धति किससे चलती है, विशेष से। विशेष का मतलब यहां पर इंडिविजुअल से है, और इंडिविजुअल से हम क्या निष्कर्ष निकालेंगे, सामान्य का निष्कर्ष निकालेंगे। ठीक है, एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको। जैसे इंडिविजुअल क्या होगा कि जो राम जो है वो मरणशील है। ठीक है, राम मरणशील है। फिर हमने कहा श्याम जो है वह भी मरणशील है। ठीक है, राम मरणशील है, श्याम मरणशील है। हमने कहा सीता जो है वह मरणशील है। ठीक है, ये इंडिविजुअल है, राम के बारे में बात कर रहे हैं हम केवल विशेष, राम मरणशील है। दूसरा श्याम के बारे में बात कर रहे हैं, श्याम मरणशील है। तीसरा हम सीता के बारे में बात कर रहे हैं, सीता मरणशील है। हमने ये सब इंडिविजुअल्स हैं, हमने कॉमन निष्कर्ष निकाला कि मनुष्य क्या है, मानव क्या है, मरणशील है। ये क्या, ये सामान्य है, ये सामान्य, ये सामान्य निकल गया। तो मनुष्य का एक गुण निकल गया, मनुष्य क्या है? मरणशील है। बात समझ में आई? विशेष से किसकी ओर गए हम? सामान्य की ओर गए। जैसे हमने एक कौवे को देखा, एक कौवा काला है, हमने दूसरे कौवे को देखा अनुभव से, है ना, हमने एक कौवे को देखा काला है, दूसरे कौवे को देखा काला है, तीसरे कौवे को देखा काला है। तो हमने विशेष विशेष कौवों को देखकर उनके अंदर कालेपन का एक सामान्य गुण खींच लिया और हमने निष्कर्ष दिया कि सभी कौवे क्या होते हैं? काले होते हैं। बात समझ में आ रही? अब आपने मन में इमेजिन किया कौवा, तो आपको जो है कौवे का इमेजिनेशन हो जाएगा कि वो काला होता है। बात समझ में आई आपको? आगमन पद्धति में हम जीवन के विषय वस्तु के विशेष अनुभवों को लेते हैं और एक-एक अनुभवों से हम समझते हैं और उनमें जो सामान्य गुण जो होते हैं उन सामान्य गुणों को निकालते हैं, उन सामान्य गुणों को हम नामकरण कर देते हैं और ये नामकरण के सही क्या जन्म होता है? प्रत्ययों का जन्म होता है और यही प्रत्यय हमारे ज्ञान के विषय हैं। ठीक है, कोई डाउट तो नहीं है? क्लियर है? जैसे एग्जाम्पल, आपने बर्फ को स्पर्श किया, बर्फ कैसी ठंडी है, मैंने बर्फ को स्पर्श किया, बर्फ ठंडी है, तीसरे व्यक्ति ने बर्फ को स्पर्श किया, बर्फ ठंडी है, कंक्लूजन क्या निकल गया? बर्फ ठंडी होती है। ये क्या है? सामान्य है। तो जैसे ही अब हम बर्फ को देखते हैं हमें ठंडेपन का ज्ञान हो, मतलब हमने टच करो या ना करो हमें पता है कि बर्फ क्या होती है, ठंडी होती है। क्लियर है? बात समझ में आ रही है? क्योंकि हमने उसका एसेंस निकाल लिया है। बर्फ में, बर्फ से हमें ठंडेपन का अनुभव होता है। बात समझ में आई आपको? तो जीवन में मतलब, अ, जो सुकरात ने अपने, अ, दार्शनिक प्रणाली में क्या किया, आगमन पद्धति या अनुभवात्मक पद्धति का भी प्रयोग किया। ठीक है, अब इसके बाद में आता है निगमन पद्धति, इसको भी समझते हैं। ये निगमन पद्धति जो है ठीक आगमन के उल्टी है, ध्यान देंगे। अब इसको निगम, आगमन, निगमन को भी हम समझ लेते हैं। तो जो निगमन पद्धति जो है वह आगमन के विपरीत है। निगमन में क्या होता है, सामान्य से हम क्या करते हैं, सामान्य से विशेष की ओर जाते हैं। किसकी ओर जाते हैं? सामान्य से विशेष की ओर जाते हैं। जैसे मैथमेटिक्स में हम जनरली किसका यूज करते हैं, अच्छा विज्ञान किस पर आधारित है? आगमन प्रणाली पे। जैसे मान लो कोई एक मेडिसिन बनाई, तो उस मेडिसिन को हम पहले क्या करते हैं, टेस्ट करते हैं। एक मानव पे टेस्ट किया, दो मानव पे टेस्ट किया, तीन मानव पे टेस्ट किया, चार मानव पे टेस्ट किया। जब इस तरह हम बहुत सारे मानवों पर टेस्ट करते हैं, फिर हम फाइनली कंक्लूजन देते हैं कि इस मेडिसिन से इस बीमारी का इलाज हो पाएगा। तो हमने विज्ञान में किस पद्धति का प्रयोग किया? आगमन का प्रयोग किया। किंतु गणित में हम किस पद्धति का प्रयोग करते हैं? निगमन पद्धति का प्रयोग करते हैं, क्योंकि हम सामान्य से विशेष की ओर जाते हैं। हम पहले से ही कोई एक स्थापित पूर्व मान्यता को स्थापित कर लेते हैं, हम पहले से ही मान लेते हैं, ठीक है, और उस मान्यता से हम निष्कर्ष पर पहुंचते हैं। ठीक है, जैसे सामान्य से विशेष की ओर, जैसे इसी एग्जाम्पल को मैं दूंगा कि सभी मनुष्य जो हैं मरणशील हैं, ध्यान देंगे, सभी मनुष्य मरणशील है। ध्यान देंगे, सभी मनुष्य मरणशील हैं, राम एक मनुष्य है, तो राम भी क्या हो जाएगा, कंक्लूजन क्या निकल जाएगा, राम भी क्या है, मरणशील है। ठीक है, बात समझ में आई आपको, कोई डाउट तो नहीं है? फिर ध्यान देंगे, हम क्या कर रहे हैं, हम सामान्य से विशेष की ओर जा रहे हैं। किसमें, निगमन पद्धति में। निगमन में हमने पहले एक कंक्लूजन ले लिया, पहले एक सामान्य ले लिया, एक निष्कर्ष हमारे पास पहले से ही है कि सभी मनुष्य मरणशील है। फिर हम इंडिविजुअल की ओर गए, राम एक मनुष्य है, अतः राम भी क्या है, मरणशील है। ठीक है, बात समझ में आई आपको। सभी कुत्ते भौंकते हैं, ठीक है, डुग्गू एक कुत्ता है, डुग्गू भी भौंकता है। क्या हुआ, कंक्लूजन में पहुँचे हम लोग। तो सुकरात यह कहता है कि जब हम किसी सत्य पर पहुँचने जा रहे हैं तो हमें आगमन के साथ-साथ किसका, निगमन पद्धति का भी यूज प्रयोग करना चाहिए। क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है? ध्यान देंगे तो यह निगमन पद्धति क्या है, आगमन के विपरीत है। इसमें हम सामान्य से किसकी ओर, विशेष की ओर जा रहे हैं। अभी चर्चा की मैंने। सत्य की पूर्ण संतुष्टि के लिए ध्यान देंगे, सत्य की पूर्ण संतुष्टि के लिए हमें आगमन के साथ साथ हमें निगमन के द्वारा भी उसको चेक करना चाहिए, तभी हम सत्य को मानेंगे। ठीक है, और परिभाषाओं का निगमन के द्वारा परीक्षण करेंगे। हमने कहा देखो, हम जो सामान्य लेते हैं, जो हम निष्कर्ष लेते हैं, वो एक प्रकार की क्या होती है, परिभाषा होती है, और इस परिभाषाओं के माध्यम से हम उसका परीक्षण करेंगे और हमें क्या हो जाएगी, पूर्ण सत्य की प्राप्ति होगी। जैसे मैं फिर एक और एग्जाम्पल दूँगा आपको कि हमने कहा कि जिसकी भी तीन भुजाएँ होती हैं वह त्रिभुज कहलाता है। हमने ये एक बात कर ली। या मान लीजिए कि तीन भुजाओं, इसका जो, जो, आ, जो कह सकते हैं योग जो होता है 180 डिग्री होता है। तो तीन भुजाओं की कोई भी आकृति जिसका योग 180 डिग्री होता है वह त्रिभुज कहलाता है। हमने कोई आकृति बनाई, ये पहले हमने मान लीजिए हमने जो है एक परिभाषा हमने दे दी, ये परिभाषा हम लिख देते हैं कि 180 डिग्री की जिसकी तीन भुजाएँ होती हैं वो क्या कहलाता है, वो त्रिभुज कहलाता है। ठीक है, ये हमने एक परिभाषा लिख दी। ध्यान रखना, निगमन में पहले परिभाषा होती है। अब हमने कोई आकृति देखी, एक आकृति है, इसकी तीन भुजाएँ हमने चेक किया, तीन भुजाएँ हैं और इसका जो टोटल कितना है 180 डिग्री है, अतः ये कंक्लूजन क्या आ जाएगा, यह त्रिभुज है। ठीक है, हमने आगमन से भी सत्य को पहुँचे और निगमन से भी उस सत्य का परीक्षण किया है और हमने अब क्या प्राप्त कर लिया, पूर्ण सत्य की प्राप्ति कर ली है। ठीक है, इस प्रकार सुकरात, अब देखिए सुकरात की दार्शनिक पद्धति को समझिए, आप बहुत ध्यान समझिएगा सुकरात की दार्शनिक पद्धति को। ठीक है, तो सुकरात की दार्शनिक पद्धति को ध्यान देंगे यहाँ पर कि सुकरात की दार्शनिक पद्धति द्वंद्वात्मक है, प्रश्नोत्तर है, किंतु इसमें पांच चरण हैं या पांच विशेषताएं हैं। क्या करेंगे हम? सत्य से पहुंचने से पहले संदेह करेंगे, डाउट करेंगे। हम किसी भी परिभाषा ही क्यों ना हो, कोई सर्वमान्य सत्य भी क्यों ना हो, हम पहले से किसी को भी स्वीकार नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे? हम संदेह करेंगे, हम मानेंगे नहीं पहले से। संदेह के क्रम में हम क्या करेंगे? हम वाद विवाद करेंगे, हम प्रश्नोत्तर करेंगे। कोई सत्य आता है, हमने फिर प्रश्न किया, फिर सत्य समाधान आता है, हमने फिर प्रश्न किया, और यह प्रश्नोत्तर की प्रक्रिया तब तक चलती रहेगी जब तक कि हम सत्य पर न पहुंच पाए। ठीक है, इस सत्य को हम देखेंगे कि यह सत्य जो है वह परिभाषात्मक है या नहीं है, यह प्रत्यात्मक है या नहीं है। यहां पर थोड़ा सा सुकरात ने कहा कि जो ज्ञान जो प्राप्त होता है, ज्ञान जो होता है वो प्रत्यात्मक होना चाहिए, वो परिभाषात्मक होना चाहिए। वो परिभाषात्मक प्रत्यात्मक तब होगा जब हम किसी वस्तु के सामान्य गुणों के माध्यम से उसकी परिभाषा को बनाएंगे, और उसके ये सामान्य गुण कैसे होंगे? स्थायी होंगे, अपरिवर्तनशील होंगे, असंदिग्ध होंगे, सर्वमान्य होंगे, सार्वभौम होंगे, वस्तुनिष्ठ होंगे। क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं है। फिर हम क्या करेंगे? हम उस सत्य को आगमन से भी परखेंगे, हम अनुभव का भी प्रयोग करेंगे, यानी उस सत्य पर कैसे पहुंचेंगे, इस परिभाषाओं को, उस प्रत्यय तक पहुंचेंगे कैसे? हम आगमन पद्धति का प्रयोग करेंगे। आगमन पद्धति में हम एक विशेष को चेक करेंगे, दो विशेष को चेक करेंगे, तीन विशेष को चेक करेंगे, और हम फाइनली कंक्लूजन देके एक सामान्य बनाएंगे, और यही सामान्य से परिभाषा बनेगी और उससे प्रत्ययों का निर्माण होगा, और यही प्रत्यय हमारे ज्ञान के स्रोत होंगे। क्योंकि यहां पर कहा गया है कि ये प्रत्यय जो होंगे वो कहीं बाहर से नहीं आएंगे, प्रत्यय हमारे अंदर से हैं, प्रत्यय हमारे अंदर नहीं थे। अतः ज्ञान का, अतः शिक्षा का जो उद्देश्य है वह आत्मा और बुद्धि में निहित प्रत्ययों का प्रस्फुटन है, उसको अंदर से निकालना है, यही ज्ञान होगा। ठीक है। और लास्ट जो है निगमन, हम आगमन के साथ साथ पूर्ण सत्य के लिए, मतलब पूर्ण संतुष्टि के लिए, सत्य की संतुष्टि के लिए हम निगमन के माध्यम से भी उसको चेक करेंगे, कंक्लूजन परफेक्ट आ रहा है या नहीं आ रहा है। ठीक है, इस तरह से सुकरात ने अपने तत्कालीन समय में नैतिकता और ज्ञान के क्षेत्र में फैली अराजकता को दूर करने के लिए एक विशेष दार्शनिक पद्धति का उद्भव किया, ताकि सत्य को सार्वभौम, ठीक है, बनाया जा सके, वस्तुनिष्ठ बनाया जा सके, असंदिग्ध बनाया जा सके। वो अपने ज्ञान को कैसा बनाना चाहता था? वो असंदिग्ध बनाना चाहता था। वो सोफिस्टों की तरह ज्ञान को, सत्य को आत्मनिष्ठ, व्यक्ति सापेक्ष नहीं करना चाहता था। क्लियर है? तो सुकरात ने इस दार्शनिक पद्धति के माध्यम से अपने सत्य को, अपने ज्ञान को ढूंढने का प्रयास किया है। आपसे एग्जाम में यह प्रश्न पूछा जा सकता है कि सुकरात की दार्शनिक पद्धति का विवरण कीजिए, या सुकरात की संदेहात्मक पद्धति, या सुकरात की वाद विवादात्मक पद्धति, या सुकरात की प्रश्नोत्तर पद्धति। ध्यान देंगे, क्वेश्चन किसी भी एक पॉइंट से आएगा, आप पॉइंट पूरे लिखिएगा। अगर प्रश्न केवल यहां पूछ लिया कि सुकरात की संदेहात्मक पद्धति को लिखिए, तो मेरा ऐसा सुझाव है कि संदेहात्मक के साथ साथ वो उसने इनका भी आचरण, मतलब इनको भी अपने आचरण में लेकर आए हैं, उन्होंने इस पद्धति से भी सत्य तक पहुंचने का प्रयास किया है। ठीक है, लिख सकते हैं।
चलिए, मुझे ऐसा लग रहा है कि समय ज़्यादा हो गया है, मतलब दर्शन आज चूँकि पहला दिन है टॉपिक का, तो मुझे लगता है कि हमें धीरे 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 आगे बढ़ना चाहिए, क्योंकि एक नया विषय है, थोड़ा जटिल विषय भी है। तो और बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जो अभी ट्वेल्थ पास फर्स्ट ईयर में होंगे, सेकेंड ईयर में होंगे या फाइनल ईयर होंगे, वो देख रहे होंगे मुझे, तो ऐसा ना हो कि उनके लिए बहुत भारी विषय हो जाए और उनको बहुत तकलीफ हो। तो मैं एक काम करूँगा कि मैं विषय को थोड़ा धीरे धीरे स्टार्ट करूँगा, मतलब धीरे धीरे हम चलेंगे, सिलेबस को जल्दी नहीं भगाएंगे, हम धीरे धीरे करेंगे। जब मुझे ये कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि हाँ अब आपको दर्शन की अच्छी समझ बन गई है, आपको अब दर्शन में मजा आने लगा है, तो हम थोड़ी स्पीड क्या करेंगे, तेज कर लेंगे। ठीक है, चलिए आज के लिए इतना ही रखता हूँ। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, फिर निवेदन करता हूँ, खूब मेहनत कीजिए, खूब जान लगा दीजिए अपने जीवन में, अपने आसपास की व्यर्थ की मिथ्या की बातों से ध्यान हटाइए, जीवन में अपने आप पर केंद्रित रहिए। अभी सुकरात ने कहा ना कि प्रत्यय का ज्ञान कहाँ मिलेगा, अंदर मिलेगा, अंतर चेतन से मिलेगा, अंतर्दृष्टि से प्राप्त होगा। बस आपके जीवन का सत्य भी जो है वो अंतर्मन में है, अंतर्दृष्टि में। अगर आप सोच रहे हो कि बाह्य जगत में आपका ज्ञान या लक्ष्य है तो वह भ्रम है। ये माता पिता सपोर्ट करेंगे, पैसे की दिक्कत को पूरी कर देगा, कोचिंग अच्छी हो जाएगी, टीचर अच्छे मिल जाएंगे, ये सब बाह्य जगत है, बाह्य वस्तु है, ये भ्रम है। अंतर्मन को प्राप्त करोगे अंतर्दृष्टि से, आप जब देखोगे अपने लक्ष्य को तो आपको सब कुछ समझ में आने लगेगा कि इसे प्राप्त कैसे करना है। ठीक है, चलिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए और अपने आसपास के लोगों को खूब सारा प्यार देते रहिए। Thank you so much.